जोगंबर सिंख स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल सारे बच्चों को बच्चे क्लास के साथ जोड़ चुके हैं आप सभी बच्चों से अन्रोज है एक बार जो है आप सभी बच्चे इस क्लास को सेर कर दीजे जिस्ते की और भी जो बच्चे हैं वो क्लास के साथ जोड़े हैं और उन्हें भी जो है इस क्लास का लाव प्राप् इन प्रेशनों को आपको note down जरूर करना है जिससे की और भी जो आपका जब exam हो तो उन exam में भी जो है आपके ये questions जो है ये काम आ सके इनका revision आप proper कर सके इसके लिए जो है आपको इसे note down जरूर करना है और जैसा कि आप सब भी को पता है साम को 5 बजे जो आपकी class जो है ये हो है उसमें जो questions आपके आई हैं उनी questions का analysis हम आप पर करते हैं साथ में देखते हैं इनसे और कौन-कौन शे महत्पून question जो है आपके बन सकते हैं जो कि आपके exam के point of view से बहुत ज़्यादा जरूरी है तो करना आपको ये है कि आपको एक बार जो है इस class को अंत तक देखना है pen paper लेकर बैठिये और मैं कुछ question भी बीट में आपसे पूछे हुआ जिने आपको comment box में जो है जिनके जवाब लिखकर आपको देने है और इस class को एक बार आप सभी जो है share जरूर कर दीजे जिससे की और भी जो बच्चे है वो भी इस class को देख सके उने भी जो है इसका love जो है मिल सके पहला question है आपका क्या हो जाएगा आपका anything but kamos क्या हो जाएगा anything but kamos जो है यह इनकी जीवनी है तो यह आपको आपको देखना है देख लेदें आपके option में और जो चीज़ा दी है इनके क्या क्या जो है कौन किस-किस की यह किताबें जैसे आपकी खुलम-खुला जो यह book है याद रखिएग ये है रिसी कपूर की तो ये आपको याद रखना है और अगर बात करें दा सफ्टेंट एंड दा सेडो तो ये किसकी हो जाएगी तो याद रखेगा ये हो जाएगी दिलीप कुमार की तो ये आप सभी बच्चों को याद रखना है दिलीप कुमार का निधन जो है हाली में यह किसकी book है तो याद रखिएगा ये है नसुरुद्दीन की किसकी नसुरुद्दीन सा की जो है ये book है तो ये भी आप सभी बच्चों को याद रखनी है क्योंकि ये book भी आप लोग के लिए बहुत जादा मैथ पूर है पहला प्रेस्न आज के लिए आपको जो कमेंट में लिकर बताना है अगला निम्लेकात में से कौन रोपर फसल की स्रेडी में आता है याद रखेगा ये ब्यापारिक फसलों के अंतरगत आती है किसके अंतरगत आती है तो याद रखिएगा ब्यापारिक फसलों के अंतरगत जो है यह आती है ब्यापारिक फसले कौन सी कौन सी है तो याद रखिएगा इनमें जो ब्यापारिक फसले या कहें रोपर फसलों में कौन कौन सी फसले और है तो याद रखिएगा यहां बाजरा को छोड़कर बाकी की तीन जो ककड़ी आलू कॉफी है ये तो आपकी रोपड फसले हैं ही इनके अलाबा और कौन-कौन से हो जाएंगी तो याद रखिएगा इसके अलाबा आपकी एक हो जाएगी गन्ना चाए रबर टेला ये आपको याद रखना ये क्या है ये हैं आपकी रोपड फसले है ये एक चीजा और आप सभी को धान देने की है और वो ये है कि अगर बात करे रबर की तो याद रखिएगा ये जो रबर है ये होती है धूमद्रेखा के और पास का धूमद्रेखा के नझ्दीक के जो हिस्से हैं वहाँ पर जो है ये रबर जो है ये पाए जाते हैं केरल में कहां पर केरल में पाए जाते हैं यह आपको आजखना है कमेंट में इस से संबंदित एक नैस्नल पार्क कोई एक नैस्नल पार्क जो है केरल से संबंदित आपको कमेंट में लिखना है फटा पड़ते जो है इसका एक नैस्नल पार्क कमेंट में लिखक आपको बताना है बताईए अगरा कोशन कमेंट डिस्किप्शन में जो है इसमें आपको लिखकर जरूर जो है बताने हैं अगरा इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के राज के स्वामित तुम्हें पारित होने के बाद भारतिय इस्टेट बैंक को किस बर्थ बनाया गया था इन विच यर दा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया बास क्रियेटिड आफ्टर दा इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया पास्ट इंटू दा स्टेट ओनर्सिप नैंटीन फोटी सेवें नैंटीन फिप्टी फाइव और नैंटीन फिप्टी इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया इसके हम और बैंक ओफ मदरास कौन सा बैंक ओफ मदरास इन तीनों से मिलकर जो है इंपीरियल बैंक ओफ इंडिया जो है आपका बना था यह और इनकी इनका गटन कपको हुआ था तो जो बैंक ओफ बंगाल है इसका गटन हुआ था 1806 में बैंक ओफ बंबे जो है यह हुआ था 1840 में बैंक और मदरार यह हुआ था आपका 1843 में तो यह आप सभी को क्या है याद रखना है इन तीनों को मिला दिया गया था 1921 में और क्या बना दिया गया था इंपीरियल बैंक ओफ इंडिया 1905 में कब 1905 में जो है इसका राष्ट्य करण किया गया और इसका नाम कर दिया गया SBI SBI का Head Quarter कहां पर है इसका जो Head Quarter है यह कहां पर है यह आप सभी को Comments में लिखकर बताना है ठीक एक चीज और आप सभी अच्चों को याद रखनी है वो यह कि यह जो राष्टिय करण किया गया है इसकी सिपार्य से किस सम्ति ने की थी तो याद रखिएगा ये थे गोरेबाला समिथी को सिंस ती तो ये आप उसे मेहतपूर्ण चीजें हैं ये महतबूर आपका क्वेशन हैं इसमें जो फताय गई है फेक्ट है यह मैतपूर है गोरे वाला जो समिती है यह आपकी मैतपूर है क्योंकि यह आपके exam में पूछी गई है और पूछ जाने के चांस से दिखें क्योंकि बहुत कम ऐसा होता है कि बच्चो को इसके बारें पता होता है ठीक चलिए अगला question मैं बताना है R&EI program मंबई नहीं है याद रखेगा मंबई कोई नहीं देगा जो 1935 में जब ही पना था तब है कमका था था पिर 37 में इसे इस्ताई कार्याले के तोर पर मंबई ले जाए गया फिर 1949 में इसका राष्टी करन किया गया और फिर इसका जो है हेड कॉर्टर बदला गया कहां ये आपको कमेंट में लिख कर बताना है अगला दूसरी सताब्धी इसवी में गौत्मी पुत्र साथ करणी फिलिंदा ब्लैंक बताईए जरा क्या होगा इसका जवाब ये आपको मतलब बताईए का अर्थ यह है कि आपको हर कोश्चन के बाद 10 सेकंड का समय जो है दिया जा रहा है जिससे कि आप कोश्चन को पढ़कर उसका आंसर दे सके जिससे और बाद में टेली कर सके कि जो आपने कोश्चन का संस्तापक है सिमुक कौन है याद रखिएगा इसका संस्तापक है सिमुक तो ये आप सभी बच्चों को याद रखना है याद रखिएगा जो साथ बाहन ही है इन्होंने ही सीसे के सिक्के भी चलाए थे किसके सीसे के सिक्के जो है ये भी इनी के द्वारा चलाए गई थे त ये आपको याद रखना है याद रखिएगा जो साथ बाहन है इनमें ये जो गौत्वी पुत्र साथ करनी है ये तेश में नमबर के सासक थे कौन से तेश में नमबर के जो है ये सासक थे तो ये आपको याद रखना है इनके नासिक अविलेक कब कहां से इनकी जानकारी मिलती इसी में बताए गया है कि इन्होंने जो है क्या किया है इन्होंने सक सासक नहपान को जो हराया था तो ये भी आपको याद रखना है अगला कुशन बारत में किस राष्ट में राष्टिय जलक्रीणा संस्तान है इसका जवाब आपको क्या है जरा एक बार दीजिये कमेंट में लिखकर बतानी है क्या इन सभी की कैपिटल देखेंगे कोशन आसान है पर ऐसा बहुत कम होता है अक्सर ये देखा गया है कि सरल सरल कोशन जो है आप गलत करके आते हैं जब आप एक जम देने जाते हैं जब आप कोशन पढ़ते हैं आपको रगता है सरल है और फटा पढ़ते हैं जो आप उसका अंसर मानते हैं और बाद बी यानि कि गोवा, गोवा के पढ़जी में जो है, ये इस्तित है, ये आपको याद रखना है, यहीं पर आपको एक चीज और याद रखनी है, वो ये, कि महराश्ट्र में एक है, राश्टिय जल अकादमी, क्या है, राश्टिय जल अकादमी है, ये आपको याद रखना है, कब गड़ित किया यह 1988 में और कहां पर है महराष्ट में है कहां पर है महराष्ट में है गोआ में जो है यह राष्टिय जल क्रीडा जो है यह कब इस्तापित किया गया है याद रखेगा यह किया गया है 1990 में कब किया गया है तो याद रखेगा 1990 में जो है इसे इस्तापित किय गीए तो यह दोनों सेम हैं पर दोनों सेम नहिं है वो क्रीडा यानि स्स्पोर्ट अंस्थान है और यह अकेडमी है तो यह आपको याद रखेगा हर कोश्चन पर आपके लिए कुछ कोश्चन है जिनके जवाब मैं नहीं दे रहा हूँ आपको comment में लिखकर बताने तो class को एक तो अंत तक देखना है जो आपको knowledge दी जा रही है जो आपको पता है अच्छी बात है जो नहीं पता है उसे note जरूर कीजिएगा क्योंकि जब तक आपने note करके revise नहीं करेंगे exam में अच्छा प्रदर्सन आप नहीं कर पाएंगे याद किस संसोधन ने मंत्री परिशत के आकार को सदन के कुल आकार के 15 परिशत को सीमित कर दिया which amendment restricted the size of the council of minister to 15 percentage percent of the total size of house क्या हो जाएगा ये आपको बताना 74th 95th 86th और 61st क्या हो जाएगा इसका जबाब ये आपको बताना है हर प्रस्पर जैसा कि मैंने कहा आपको 10 सेकिंड का सम दिया जा रहा है जिससे कि आप सोचकर प्रस्पर पढ़कर उसका जवाब दे पाएं क्या हो जाएगा तो याद रखिएगा ये हो जाएगा आपका भी इक क्यानमेमा संविधान संसोधन जो है इसी के तहत जो है क्या किया गया है जो मंत्री परिशत का आकार है उसे 15% तक स संबंदित है जब हम या नगर पंचायत की बात कर रहे हैं तो हमें या ग्राम पंचायत की भी बात करनी है क्योंकि आपके लिए ये जरूरी है तो जो ग्राम पंचायत है इसके लिए जो है आपका 73rd क्या है 73rd constitutional amendment हुआ है ये भी आपका हुआ है 1992 में कमेंट में लिखकर बत में इन दोनों का जिक्र है और किस भाग में जो है इन दोनों का जिक्र किया गया है या उलेख है ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है 86rd संबिदान संसोदन जो है ये 2002 में हुआ था तो ये आपको आज़कना है इसी के तहट आपका article 21A जोडा गया है कौनसा article 21A इसी के तहट जो है जोडा गया है ये आप सभी को याद रखना है एक चीज याद रखिएगा जो आपका article 21 है इसमें आपका सिक्षा काधिकार है जो की आपके 86 में संबिदान संसोदन जोडा गया है इसमें आपका एक fundamental duty भी जोड़ी गई है जब fundamental duty सबसे पहले जोड़ी गई थी 42 में संबिदान संसोदन जोड़ी गई थी DPSP में जो है 43 जो है एक article जरूर जोड़ा गया जिसमें जो है सिरमिकों की जो प्रवन्दन है उसमें भागिदारी को जो है ये जोड़ा गया है ये भी आपको याद रखना है एक आपका रह गया 66th amendment constitutional amendment इसमें क्या किया गया इसमें ये था कि 1989 में जो इस से पहले या इस सं सो दन से पहले आप 21 साल के होते थे तभी जो है आप अपनी सरकार चुन सकते थे लेकिन अब इसकी उम्र खटा कर 21 से ठारे कर दी गही है या यानि कि आप फ़िर पर 18 वर्स की आईउ में जो सकते है कि कौन जी सरकार आपको मतलब क्स कौन जी सरकार आप चुनना चाते है य कौन उडिशा का एक लोग प्रिय तिवहार है इन में से कौन सा उडिशा का एक लोग प्रिय तिवहार है ये आपको बताना है गुड़ी पढ़वा, होला महला, धनुयात्रा और थुरुबोनम। उनमें ये कोश्चन पूछा गया था, बार बार पूछा गया था तो लेकर अलग अलग तरीके से ये एक अलग तरीका है पर पूछा गया है तो इसे आपको व्याद रखना है जो धनुयात्रा है क्या है ये जो धनुयात्रा है ये दिसम्मर महीने में मनाई जाती है और यही कंस है वो एक गेयालू और जो कह सकते हैं एक उत्तम सासक था तौ ऐसे में एक बैक्ति कंस बनता है और जो पूरे नगर में घूमता है और जहां पर जिस खेतर में यह बना जाता उस खेतर को मतुरा नगरी में चेंडिए जाता हूब और पास दि pace के जो है मतुरा के नाम जो है रख दिये जाते हैं यहां पर जो कंस महाराज ने कहा है गो जो है उनकी दी हुई सजा या उनके दोया हुआ उपहार जो है जो भी उनकी कही बात है वो पूरी हो तो ये सुनिश्यत करते हैं के लोग, तो यह आपको रखना ना है, याद रखेगा, 11 दिन तक चलती है और 11 दिन तक जो है ये यूद् digital चलता है, ग्यारे दिन सिर्फ महाराज कंस की ही चलती है, तो यह आप सभी को याद रखना पूर्व, जो मुक्ही मंत्री थे, बीजू पटना उन्हें भी कंस महाराज एक बार सजा दे चुके तो यह भी आपको याद रखना है गुड़ी पढ़वा कहां पर है तो याद रखिएगा जो गुड़ी पाड़वा है यह है महाराष्ट का और यही तिवहार उगाधी नाम से किस नाम से उगाधी नाम से यह आंदप्रदेश और करनाटक में भी बनाया जाता है किस नाम से यही सेम तिवहार उगाधी नाम से आंदप्रदेश करनाटक में मनाया जाता है तो यह आपको याद रखना है होला महला जो है यह सिक्कों का तिवहार है चैत्र महीने में यह पढ़ता है हमारे जो हिंदुओं की जो होली है उ जो ओलम बनाया जाता है दस दिन का जो तोहार है इसका सबसे महतपूर ये दिन है तो ये आपको याद रखना है क्या है ये महतपूर दिन है ओलम का सबसे थिरुबोनम तो ये भी आप सभी को याद रखना है ठीक अगला कोशन कोशन है आपका 18 क्या है कोशन है आपका 18 किस भ उम्र में लिखा था which Indian author बाज awarded the John Levelyn rise prize in 1957 for the room on the roof a book he wrote at the age of 17 कौन है यह तो याद रखिएगा इनका जवाब सही जवाब हो जाएगा आपका B यानि की रस्किन बॉंड याद रखिएगा इनकी एक बुक और है जिसका नाम है The Blue Umbrella क्या हो जाएगा जिसका नाम हो जाएगा आपका The Blue Umbrella तो यह आप सभी को याद रखना है किसकी है यह है रस्किन बॉंड की इसके अलावा इनकी एक और बुक है जिसे आपको याद रखना है दिल्ली इज नॉट फार क्या है दिल्ली इज नॉट फार जो है यह भी इनकी एक बुक है तो यह आपको याद रखनी है सलमान रुष्दी की कुछ बुक है आपको याद रखनी है क्योंकि आपकी एकजाम मैं पूछी आती है जैसे सैटेनिक बर्सिस इनकी बुक है याद रखिएगा इसके अलावा इनकी एक इनकी एक book है Midnight Children क्योंसी Midnight Children जो है इनकी एक book है तो ये आपको याद रखनी है इसके अलावा इनकी एक और book है Same ये भी इनकी एक book है ये भी आपको याद रखना है इसके अलावा अगर खुसबंत सिंह की बात करें तो याद रखिएगा Train to Pakistan Train to Pakistan जो है इनकी एक book है ये आपको याद रखना है इसके अलावा ये book महत्पूर्ण है Train to Pakistan कौनसी Train to Pakistan जो book है ये आप लोगों के लिए महत्पूर्ण है क्योंकि आपके exam में ये कई बार पूछी गई है फिर से पूछी जा सकती है कई बार ये लेकर options में दे लेकते हैं कई बार options को उठाके question बना देते हैं तो ये आपको याद रखना है बिल्कुल कोता ही नहीं करनी है चुप चाप लिख लो अगर लगराएगा हाँ ठक रहा है कौन लिखेगा बाद में लिख लेंगे screenshot ले लेंगे कुछ नहीं चुप चाप लिख लो क्योंकि और इसे आपको revise करना है एक इनकी book है कर्मा कौन सी एक book है इनकी कर्मा तो ये आपको याद रखना है यहाँ पर आपको जो present comment में लिख कर बताना है क्योंकि मैं comment आप सब के पढ़ूँगा सारे comment पढ़ूँगा जो तुम इनके answer दोगे इसमें जो आपको लिख कर बताना है कर्मा कर्मा इनकी book है इनके अलावा एक और हैं जिनकी book है महिला लेक का है ये बांगला देसी है क्या नाम है इनका ये आपको बताना इनकी एक book है एक्साइल इनकी एक book है एक्साइल कौनसी एक्साइल भी जो है इनकी book है comment में लिखकर बताओ किसकी है फड़ापट से आप सभी को ये आपको comment में लिखकर बताने ही है ठीक है अगर बात करें अमिताब घोसकी किसकी अगर बात करें अमिताब घोसकी तो याद रखिएगा, इनकी एक बुक है The Hungry Tide क्या है, The Hungry Tide जो है, इनकी एक बुक है तो ये आपको याद रखना है और एक है The Saddle Line कौन सी हो जाएगी, एक बुक है इनकी The Saddle Line, तो ये भी आपको लिखना है, Hungry Tide आप जरूर लिख लीजिए क्योंकि ये question में पूछा गया, the shadow line, ये आपको याद रखना है, ठीक, अगला question, Bombay राजी को भासा यादार पर विवाजित किया गया, जिससे बर्स 1960 में, महराष्ट और फिलिंदा ब्लैंक्स का विठन हुआ, गुजरात, करनाटिका, राजिस्तान, गोवा, the state of Bombay by divided on linguistic lines, which led to the formation of Maharashtra and फिलिंदा ब्लैंक्स in the year 1960, गुजरात, करनाटिका, राजिस्तान और गोवा, क्या हो जाएगा इसका जबाब, ये आप सभी को comment में लिखकर बताना है, तो याद रखिएगा, इसका जो सही जबाब है, ये क्या हो जाएगा, इसका सही जबाब हो जाएगा आपका कमेंट में लिखकर बताइए, भासा के आधार पर बनने वाला पहला राज कौन सा था, और इसके लिए जो आमरन अंसन पर बैटे थे, और जिनकी बाद मिर्ट्वी हो गई, जिसके कारण जो है, ये राज बन पाया था, उनका नाम क्या है, ये आपको कमेंट में लिखकर ब गरत्यू भी हो गई, उनका नाम क्या है, कमेंट में लिखकर आपको बताना है, गोआ के बारे में याद रखिएगा, गोआ को पुर्तगालियों से हमने चुड़ाया है, 1961 में सेना बेचकर ही चुड़ाया गया है, तो ये आपको याद रखना है, क्या नाम था उसका, ऑपर ओप्रेशन विजे, क्या नाम था, ओप्रेशन विजे जो है, ये इसका नाम था, तो ये आप सभी को याद रखना है, याद रखिएगा, इसे राज जी का दरजा कब दिया गया है, 1987 में जो है, इसे राज जी का दरजा दिया गया है, तो ये भी आपको याद रखना है, अ मतलब इसका ये जो खेर आपके दिये हैं इनमें से किसका मड़ी पुरी रूप है संगोल कांग जेई ये आपको बताना है कुस्ती का कौन सा रूप है मतलब किसे मड़ी पुरी कुस्ती कहते हैं मतलब जो कुस्ती ना कुस्ती का मड़ी पुरी रूप है उसे क्या कहते हैं तो कहां पर मड़ीपुर में तो याद रखेगा उसका नाम हो जाएगा आपका यूबी लकपी क्या हो जाएगा यूबी लकपी जो है इसका नाम हो जाएगा ये क्या है ये है मड़ीपुरी लकपी ये आपको याद रखना है यहाँ UB और लक्पी दोनों के क्या-क्या अर्थ हैं तो याद रखेगा UB का अर्थ होता है नारियल क्या होता है इसका अर्थ होता है नारियल लक्पी का अर्थ होता है छीनना क्या होता है लक्पी का अर्थ होता है छीनना तो नारियल छीन का भागते हैं रगवी का जो है मड़ी पुरी रूफ है तो ये भी आप सभी को याद रखना है ठीक अगला कुशन बिस्व पर्यावरन दिवस मनाया जाता है पांच जून को 28 फरवरी को 14 नमबर और 15 जुलाई सरल है कमेंट में लिखकर बताओ कौन सा दिवस है जो की 14 नमबर को बनाया जाता है जितने भी कोशन मैंने पूछेगा है हर कोशन परस पे एक दो एक्टा कोशन मैंने आपसे पूछेए है और उन सभी के जवाब मुझे कमेंट बॉक्स में चहिए मैं उन सब को पढ़ूँगा आप सभी को जवाब उनके देने ही है याद रखिएगा विस्ट पर्याबरन दिवस जो है यह पांच जून को मनाया जाता है तो यह आपको याद रखना है याद रखिएगा जो पांच 1972 में इस्टो खोब में पहली बार जो है पर्याबरन सम्मेलन का आयोजन किया था जिसमें विविन देशों ने भाग लिया था पर्याबरन को सर्रक्षन करने के लिए पर्याबरन को बचाने के लिए इसी के अगले साल से इसी के अगले साल से जो है यानिकी 1973 से पांच जून को ही 1973 से 5 जून को ही जो है क्या बनाया जाने लगा याद रखिएगा 200 पर्यावलड दिवस मनाया जाने लगा है तो ये आपको याद रखना है 28 फरवरी को क्या बनाते हैं तो याद रखिएगा इस दिन बनाते हैं राष्टिय बिग्यान दिबस क्या बनाते हैं राष्टिय विग्यान दिबस इस दिन बनाते हैं क्या हुआ था इस दिन जो है सीवी रमन जिने 1930 में क्या मिला है भौतकी में नोबल मिला है किसमें भौतकी में जो है इने नोबल मिला है तो ये आपको याद रखना है इन्होंने 28 फरवरी को जो है रम में जो है भौत की मनोबल पुरुषकार मिला है तो इसलिए 28 तारिक को जो है क्या करते हैं 28 तारिक को राष्टि ज्यान दिवस्वन आते हैं कहा इनों ने खोच की थी इसकी तो याद रखेगा कलकत्ता में ठीक तो यह आपको आद रखना है बानबट जो अपने साइतिक क्रत प्रसी तो प्रस्ट्यों के लिए प्रिसिद्म हैं फिलिंदा व्लैंक्स के सासनकाल के दोरान फलाफुला असोक बिंदुसार चंद्रगुप्दुती और हर्थबर्धन बानबट फेमस और हृजल लिट्रेवी लिट्रेवी बर्क फ्लोरेश्ट डियूरिं गारें आप फि सुक्त ק कमेंट में लिख कर बताना है इनकी द्वारा लिखी कई बुक्श कौंसी है ये आप को कमेंट में लिख कर बताना याद रखिएगा हर्स गर्दन के समय में ही जो है एक बैतिधि आया था जिसका नाम था हुए इंसांग चीनी यात्री था ये आपको याद रखना है इसकी रचना जिसके लिए हम इसे याद करते हैं सी यू की कौनसी सी यू की और एक चीज और याद रखेगा चीनी जितने भी चीनी यात्री थे इन्होंने भारत का उल्लेक किस नाम से किया है तो याद रखेगा भारत क इन्होंने कहा है यन तू क्या कहा है यन तू जो है इन्होंने कहा है तो ये आप सभी बच्चों को याद रखना है चंद्र को दुपतिया याद रखेगा गुप्त बंस के सबसे महान सम्राट थे ये आपको याद रखना है इन्होंने जो है उपादी लीथी बिक्रमा दित्त कि इसकी बिक्रमा जित्ति की जो है इन्होंने उपाधी लीती तो ये आप सभी को याद रखना है रही बात असुक की तो याद की याद रखना है एक मतलब तीसरा सासक था जो की सबसे महान मौरिबंस का सासक था तो ये आप सभी को याद रखना है एक चीज और आप सभी को याद रखनी है कि असोक को हम क्यों जानते हैं असोक को सबसे बहतर तरीके के लिए जिसके लिए हम जानते हैं सबसे बहतर काम वो ये कि उन्हें युद्ध नीती को छोड़कर धंब नीती अपनाई थी अपने सत्रूओं के साथ सला करने के लिए उन पर विजय प्राप्त करने के लिए इनके कई जो है अचा कमेंट में ये लिखकर बताओ कि इनका नाम बास्तविक नाम जो है असोग किन किन अभिलेकों में मिलता है ये कोशन पूछने का कारण ये है कि अधिकतर अभिलेकों में इन्हें बुलाया जाता है देव नाम प्रिये दस्सी किस नाम से देव नाम प्रिये दस्सी के नाम से बुलाया जाता है तो ये आपको आलखना है इनके पिता थे बिंदुसार कर बताईए और उसका उत्रादिकारी आया बिंदुसार के समय में जिसका नाम था डाइमेकस याद रखिएगा बिंदुसार को अमित्रगात भी कहते हैं और इसे पिता का पुत्र और पुत्र का पिता जो है कहा जाता है यानि की चंद्रगुब्टमोर के ये क्या ये पुत्र थे और असोग के ये पिता थे तो ये भी आपको याद रखना है अगला कोश्चन आपके लिए महत पूरा जरधान दीजे कोश्चन क्या है कोश्चन है आपका उत्तर प्रदेश पुलिस कॉंस्टेबल के लिए जो है आपके पास एक स्पेसल बैच है ये आपको करेंगे जो भी आपका कोश्चन आपको बेसिक से कराय जाए गा यहां आपको डेली क्लासिस मिलेंगी डाउट बेस्ट कंटेंट पीडियाप नोर्स जो भी एक दम जीरो तेगी जीरो लेवल से आपको कराय जाए ये मानकर के आपको कुछ नहीं आथा कॉंस्टेबल की तय प्रेस कोंश्टिबल का बैस ले करा रहा है इसका प्राइज जो है यह 799 का है जो कि आपको नहीं पे करना आपको पे करना है 399 कितना 399 आपको इसे पे करना है यह वो नमबर है जिस पर फोन करके आप अपनी सारी समझ्चाओं का समाधान पा सकते हैं क्या कर सकते हैं सारी पहनते हैं मतलब जो की दूर द्रश्टी में भी काम आते हैं लेंस और जो निकट द्रश्टी में भी काम आते हैं दोनों प्रकार के लेंसों को जो पहनते हैं बाइफोकल उन्हें कौन सी बीमारी होती है या पर उनमें कौन सा दोस होता है तो याद रखेगा जरा दूर मोराPrTeo जो यह आपको attributes हाँ जो राद का प्रियोग किया जाता है यह आपको यह रखना प्रियोग किया जाता है यहापको यहär एक्जाम में पूछा गया है निमने लिकित में से कौन इसी बीमारी आखों से संबन देता है और आफ्टन में दिया गया होता है ट्रैकोमा तो इस चीज को भी जो है आपको याद रखना है अगला चेडिया गिरी बिहार सांची में मनाया जाने वाला एक फिलिंदा ब्लैंक स सांची मनाया जाता है सांची का स्टूप जो है किसने बनवाया था तो याद रखिएगा कहा जाता है इसे असोक ने बनवाया था कहां पर है ये कमेंट में लिखकर बताईए आप सभी को इसे कमेंट में लिखकर बताना है एक ती याद रखिएगा जो जैन है जैन कौन सा उत्षब मनाते हैं तो ये आपको याद रखना है हिंदू धर्म के त्योहारों से आपको पता ही है दीवाली होली और आपका रक्षा बंदन हो गया और भी रती हार मतलब घड़े सुता हो गया महुत सव गया श्तरह के तिवार जो है? हिंदु तो यह तो आपको पता ही है और सिख कौन से मनाते हैं तो याद रखेगा शिक क्यों क्यों सा इस्तापना की गई थी तो याद रखिएगा खालसा पंत की किसकी खालसा पंत की जो है इस्तापना की गई थी तो ये भी आपको याद रखना है इसका सही जबाब हो जाएगा आपका डी यानि की बुद्धिष्ट क्या हो जाएगा इसका जो सही जबाब है इसका सही जबाब तो तीन राज जूनागर, हैदराबाद और जम्मू कस्मीर ये तीन है जो भारत में सामिल नहीं होना चाहते थे लेकिन जूनागर को सामिल किया गया किसके मतलब ये जो हैदराबाद और जूनागर ये पाकिस्तान में जाना चाहते थे और जो आपका कह सकते हैं जो जम्मू क उप्रेशन पोलो क्या नाम ताह जिसका नाम ताह आप्रेशन फोलो तो यह आपको याद रकना है और जम्मू का ये इंडिया और म्यामार का इंडिया और म्यामार द्वारा चलाया जाने वाला क्या है इंडिया और म्यामार द्वारा चलाया जाने वाला एक operation है किन के खिलाब उग्रबादियों के खिलाब किसके खिलाब उग्रबादियों के खिलाब जो है चलाया जाने वाला एक operation है कब क्या है आत्म कता का सीर संप लिख नर्गार fuego कि ईवद्षित ये अपको बताना है सौरập गांगली सचिंत pennyλ का तूर आनिल कमले और सुनील गाबसकर हुज ओटो बाइग्रफी इस टाइटल सनी डेज स्वारप गांगली सचिंतендलकर अपको बताना है यहाँ पर मैं कुछ किताब और लिख रहा हूँ, मजरब बेसिकली स्रिप एक ही किताब लिख रहा हूँ, जिसका जवाब आपको देना है, और वो कौन सी है, दो लिख लो, एक है straight drive, यह बुख किसकी है, यह आपको comment में लिख कर बतानी है, straight drive जो है, यह किस की बुख है, comment मे लिखकर बताना यह दोनों वुक किस-किस की है आपको कमेंट में लिखकर बतानी है ठीक इसका सही जबाब क्या हुजाएगा ये हुजाएगा आपका सी सुनील गाभसकर की जो है ये एक बुक है ये आपको वाद रतना है सौरब गांगुली की एक बुक है A century is not enough क्या है A century is not enough जो है ये बुक है किसकी सौरफ गांगुली की तो याद रखेगा सचिन तंदलगर की बुक है आपका Playing It My Way कौन सी Playing It My Way तो ये आपको रखना अलिंगल कुमले की एक बुक है Bide Angle क्या है Bide Angle जो है इनकी एक बुक है तो ये आप सभी को याद रखनी है ये बुकों के नाम आपको जरूर याद रखनी है कि बुक्स कई बार ऐसा होता है कि आप से बुक्स पूछ लेता है और आप उन पर धान नहीं देते और आप जो एक दो नमबर जो आसानी से ले सकते हैं और अपने competition में और उसे आगे बढ़ सकते हैं पर दिकत यह हो जाती है कि आप जो है इन बुक्स को कई संगटन है कई कह सकते हैं आपके संगटन के लावा और बी जो चीजे हैं उन्हें क्या कर देते हैं उन्हें जो है आप छोड़ देते हैं जो की आपके लिए ठीक नहीं है तो ये आपको याद अखना है भारत की पंच वर्षिय योजना है केंदरी किरत आर्थिक और सामाजिक विकास कारिक्रम थे जो फिलिंदा ब्लैंक्स में प्रचलित थे सोवियत संग अमेरिका जर्मनी और नार्वे कोशन क्या है कोशन आपका 17 पूछ रहा है पंच वर्षिय योजना है जो है ये कहां पर प्रचलित थी हमने भी ही से लिए कहां से तो याद रखिएगा सोवियत संग से कहां से सोवियत संग में ये प्रचलित थी तो ये आप सभी को याद रखना है और अगर बात करें आपका इसके अलावा हमने इससे क्या लिया है तो याद रखिएगा हमने लिए हैं fundamental duties इसके अलावा जो आपका योजना योग था ये भी हमने इसी से लिया था समाज बात के कुछ तत्तु जो हैं ये हमने सोवियत संग से ही लिये हैं तो ये आपको याद रखना है जर्मनी के बीमर सिद्दांत से हमने क्या लिया है तो याद रखिएगा जो जर्मनी का बीमर सिद्दांत है उस सम्मिधान है सोरी जर्मनी का बीमर सम्मिधान जो है उससे हमने लिया है पर उस समय हम मौलिक अधिकार करें या कुछ अन्य उपवंद जो है उनको कैसे एड़ेस्ट करें यह सब जो है हमने जर्मनी के सम्मेदान से लिए यानि कि जो आपके मौलिक अधिकार है वो 1921 को छोड़ कर जो है क्या कर दिया जाते हैं और उनको जो है कुछ टाम के लिए सस कुछ लिया है याद रखिएगा एकल नयाए पाल का हमने इसी से लिए यह आपको याद रखना है 37 नयाए पाल का हमने इसी से लिए जो जज है इन्हें पज़ब पर इनकी मतलब इन्हें पज़ब पर रखना और हटाने का प्रावदान हमने इसी से लिया है राष्टपती 22 राश्ट्पति के पद और उन्हें हटाया जाना हमने इसी से लिए है याद रखेगा fundamental right हमने इसी से लिए है PIL जिसके जो प्रवर्टक थे भारत में भगवती ये भी हमने उसी से लिए है साथ में एक चीज और आपको याद रखनी है तो ये भी आपको याद रखना है कहां अमेरिका से तो ये आपको याद रखना है ये सब हमने कहां से लिए हैं अमेरिका से लिए हैं टीक अगला question निम्यकित में से किसको भारत का प्रतिस्तितिक तब्त इस्तल नहीं कहा जाता है which of the following is not called the eco hot spot of India पश्चमी गाट, पूर्मी गाट, पश्चमी हिमाले, पूर्वी हिमाले, किसे जो है भारत का पारिस्थितिक तप्त इस्तल नहीं कहा जाता है, बता ही ज़ा, पश्चमी पूर्वी, पश्चमी गाट, पूर्वी हिमाले और पूर्वी हिमाले, तो याद रखिएगा, एकोलो तो यह मोटे मोटे दर पर मानलो यह अपना भारत ही है तो यह आपको याथ रखना है एक हो जाएगा आपका पूर्वी हिमाले यानि इंडियन म्यामार का छेत्र मतलब यह और इसके अलाबा जो बाहर का म्यामार है यह वाला यह तीन हो गए चौता आपका यह जाएगा आपका अन्दमान निकोबार फिर नीचे इंडोनेसिया और जो ब्यतनाम बगरा के जो हिस्से है लानोस बगरा के बो और यह किसकी तहता आते हैं सुन्दा लेंड की तहता मतलब सुन्दा लेंड जो अब नीचे फैला हुआ है पर सुन्दा लेंड में ही जो है यह अन्दमान और निकोबार भी आपका आ जाता है तो यह चार है तो यह आपको आपको आपना है पूर्वी घ कहने पूरवी घाट की सब से उची छोटी कौनसी है यह आपको कमेंट में लिखु कर बताना है मैं पहले बता दिता हूं जिससे की लिखने वाले जो हैं जो कमेंट में लिखें़ोगने उपकि किस राज में निंग थोजा बंस का सासन था मडिपूर हर्याणा गुजरात असम बिच इंडियन स्टेट बाज रूल वाई दा निंग थोजा बंस निंग थोजा डाइनिस्टी कौन सी एक जगे है यह आपको बताना याद रखिएगा तब जो है यह सासन इसनों कब किया तो 35 इसापूर्व के लगबग जो है इनोंने सासन किया है कहां पर मडिपूर में किसने जो है इसे क्या किया है किसने इसे जो है कह सकते हैं इस्ताबित किया है तो इसका नाम हो जाएगा याद रखिएगा लिग लिए नोंगडा लरेन पंक गाबा किसने नोंगडा लरेन पंक गाबा जो है इन्होंने जो है इसे इस्तापित किया था मड़िपूर में है तो यह आपको याद रखना है और इन सब की कैपिटल इन सब की कैपिटल आप सभी को कमेंट में लिख कर बतानी ठीक अगरा कुछ था खिलापत अंदोलन किसको अपमानत करने के खिलाप किया गया था यह आप सभी को कमेंट में लिख कर बताना है तरकिस खलीपा आगा खाम, मौहमद अली जिन्ना और अबूल कलाम आजात तो याद रखिएगा यह आपका एक तरकिस खलीपा को अपमानित करने के लिए जो है उसके खिलाप जब उन्हें अपमानित करने के लिए तो इसके खिलाप जो है ये खिलापत मुमाइन प्रारम हुआ था सबसे पहले कब प्रारम हुआ तो याद रखेगा टर्की में ही प्रारम हुआ था 1908 में इसके बाद भारत में 1919 में कब भारत में 1919 में जो है यह प्रारंब हुआ है याद रखिएगा अली बंदूओं द्वारा यह प्रारंब किया गया है याद रखिएगा कौन कौन थे वो दो बंदू यह आपको कमेंट में लिखकर बताना है यह पिसन का जबाब आपको क्या करना है कमेंट में लिखकर बताना है अगर बात करें पाकिस्तान बना तो इसके पहले पीम भी यही बने तो याद रखेगा अबुल कलाम आजाज याद रखेगा यह सबसे कम उम्र के सबसे अधिक समय तक कॉंग्रेस के पद पर रहने वाले वेखती थे तो यह आपको याद रखना है साथ में याद रखेगा इनकी एक बुक जो सुंद्रेस्वर महोसब मनाता है मद्द प्रदेश, हमाचल प्रदेश, केरल और गोवा विच श्टेट इन इंडिया सेलिब्रेट सुंद्रेस्वर फेस्टिवल मद्द प्रदेश, हमाचल प्रदेश, केरल और गोवा इन सभी की कैपिटल आपको कमेंट में लिखकर बतान यह जो सुन्दरेश्वर महोत्सब है यह किसने प्रारंब किया था तो याज रखेगा 1916 में स्री नाराएंड गुरू द्वारा जो है ये प्रारंब किया गया था तो ये भी आप सभी बच्चों को याज रखना है लिख लीजिए इसे कई बात पूछा गया है कि जो सुन्द करते हुए भारत के सम्मिदान के अनुच्छे 370 को किस बर्थ अपनाया गया था इंविचियर दा इसका जवाब यह आपको बताना है कोशन है आपका 22 क्या हो जागा? कोशन है आपका 22 आपको बताना है इसका सही जवाब क्या हो जागा? याद रखिएगा हटाया कप गया है यह भी महत्पूर है कई बार आपके एक जवाब में पूछा जाता है हटाया गया है 2019 में उस 2019 में जम्मू कस्मीर को बाइफरिगेट कर दिया गया था 200 में एक बना है जम्मू और कस्मीर और इसकी राज़दानी क्या है? तो याद रखिएगा इसकी राज़दानी है स्री नगर एक बना है आपका लद्दाक क्या? लद्दाक जिसकी राज़दानी क्या है? तो याद रखिएगा जिसकी राज़दानी है लेह और लेह से ही जो है सिंदु नदी जिसे कहते हैं इंडस निवर ये भारत में जो है प्रवेश करती है और इन दोनों को क्या बनाये गया है यूटी तो ये आपको अधना है कमेंट में लिक कर ये बता spooky लड़्धाक में कौन कौन सी जीन है और कौन सी एक नमकीन पानी की जील है कहां पर लद्दाक में कमेंट में लिखकर आपको उसका जवाब देना है ठीक अगला सो मंगो यान नहीं यहां पर जो टी है नहीं साइलेंट है याद रखेगा सो मंगो जील भारत के किस राज में इस्तित है नागा लेंड अरुणाचल प्रदेश सिक्किम और मिजोरम नागल सो मंगो लेक इस लोकेट इन बिच इस्टेट ऑफ इंडिया यह आपको कमेंट में लिखकर बताना है कहां पर यह इस्तित है एक चीज आप सभी बच्चों को याद रखनी है वो यह है कि आपको जो है इस क्लास को आपने सभी बाई बंदों के साथ शेर जरूर कर दीजेगा जिससे कि बो भी इसका लाभ ले सकें इसे आपको लाइक भी करना है जब एक बार आप कम्प्लीट की देख लें वीडियो उसके बाद आपको इसे लाइक भी जरूर करना है सभी जबाप क्या हो जाएगा तो याद रखेगा इसका सभी जबाप हो जाएगा आपका सी यहाँ टी जो है साइलेंट देगे जैसे सुनामी होता ना स-U-N-A-M-I इसमें भी टी साइलेंट है तो यह भी जो है सुनामी है तो यह आपको याद रखना है यह जील कहां पर है यह सिक्किम में है तो यह आप सभी को याद रखना है यहाँ पर इस्तित एक-एक नैसनल पार्क कौन सा एक-एक नैसनल पार्क आप सभी को यहाँ कमेंट में लिखकर बताना है जो आपके एक्जाम के पॉइंट अब व्य क्या हो जागा इसका जबाब यह आप सभी को कमेंट में लिख कर बताना, which of the following cities is located on the bank of Portamick river, तो याद रखिएगा, सही जबाब हो जागा, आपका D, Washington DC, तो यह आपको याद रखना है, याद रखिएगा, यहाँ पर आपके bird bank और IMF, इन दोनों का headquarter भी है, याद रखिएगा, यह जो दोनों हैं, यह बने हैं कब 1944 में, किसके तहट तो याद रखिएगा, Braden Woods Sammelan के तहट, किसके, Braden Woods Sammelan के तहट जो है, यह बने हैं, तो यह आप सभी को याद रखना है, ठीक है, अगर बात करें, इसलामाबाद तो याद रखिएगा एक खान नगर है पाकिस्तान में उस चालिस किलो मीटर दूर जो है एक नदी बहती है जिसका नाम है याद रखिएगा हारो नदी क्या नाम है जिसका नाम है हारो नदी तो इसके किनारी ये बसा है याद रखिएगा बर्लिन बसा है इस्प्री नदी के किनारे बर्लिन जो है ये बसा है इस्प्री नदी के किनारे कमाल की बात ये है ये इस्प्री नदी के दोनों और बसा हुआ है यानि कि मान लो ये है एक नदी और यहां भी बर्लिन बसा है और ये भी तो इस पूरे उस्ये को क्या है बर्लिन कहते हैं तो जो नदी है इसके दोनों तटों पर जो है बर्लिन बसा हुआ है तो ये आपको याद रखना है मेंडरिड इस्पेन का एक इस्थान है याद रखिएगा ठीक है और ये किसने दीके किनारे बसा हुआ है तो याद रखिएगा जो मेंडरिड है ये बसा है आपका तो ये आपको याद रखना है कोश्चन कहा है कोश्चन है आपका ये भारत के निमलिकित पजासीन उपराश्टपतियों में से किसने राश्टपती के पत के लिए चुनाव लड़ा और हार गए यानि कि ये पजासीन थे ये उपराश्टपती थे पर उसी समय इनों ने राश्टपती के लिए चुनाव लड़ा था और हार गए थे कौन है तो याद रखिएगा ये हो जाएंगे भैरो सिंग से काबत कब से कब तक ये बाइस प्रेसिडेंट रहे हैं तो ये रहे हैं दो हजार दो से दो हजार ताथ तक कब दो हजार दो से दो हजार साथ तक ये रहे हैं तो ये आपको याद रखना है एस रादा किश्णन जो है ये पहले बाइस प्रेसिडेंट थे और सेकंड प्रेसिडेंट थे तो ये आपको याद रखना है इनकी एक बुक जो आपको याद रखनी है आपके एक्जाम के लिए जरूरी है पूछी जाती है इसका नाम है एसेंचियल ओफ फिलोसपी क्या हो ज किये का इनका जर्म जो है ये है पांच सेप्टेंबर को और इसी दिन जो है हम क्या बनाते हैं इसी दिन हम टीचर्स डे भी बनाते हैं तो ये आपको याद रखना है इन्हें दार्सरिक राजा भी कहा जाता था तो ये भी आपको याद रखना है ठीक अगर बिबिगिनी की क्या बताना है कमेंट में बताना है आपको लिखकर थार्ड प्रेसिडेंट कौन थे जो थार्ड प्रेसिडेंट थे ये कौन थे इनका नाम क्या था ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है फेटापट से कमेंट में इसके वारे में आपको नीचे लिखकर बताना है जैसे कि म क्लास है यह होगी सुबह 6 बजे होती है यह है आपके करंट अवेर की असुनी सर इस क्लास को कराते हैं तो इस क्लास के साथ जुड़िए एक क्लास है आपकी सुबह 11 बजे कब सुबह 9 बजे है एक आपकी यह है आपकी मैंत की गुलसन सर इस क्लास को कराते हैं तो इस क्लास के साथ जरूर जुड़िए एक क्लास है आपकी साम को 5 बजे यह है आपकी MTS के Prevacer की यानि की जो क्लास आप भी कर रहे हैं यही क्लास जो है आपकी कराई जाती है साम को 5 बजे इसमें आप कोशन के एनलिसिस करते हैं किस किया यह है आपकी मैत और रीजनिंग की आपके अपने अजैसर इस क्लास को कराते हैं तो इस क्लास के साथ भी आपको जरूर जोना है और जिन बच्चों ने जो है अभी तक इस क्लास को लाइक नहीं क्या है एक बार इसे लाइक कर दीजिए इस क्लास को आप सभी बच्चों क को शेर करना है अपने दोस्त भाई बंदू सभी के साथ जिससे कि वो भी इसका लाब ले सके यहाँ जखिएगा आप सभी के लिए उत्तर प्रिदेश पुलिस कॉंस्टेबल के लिए कि स्पेसल बैच है मैं तरीजिनिंग हिंदी जीया साथ वह यहां पड़ते हैं जो भी क्ल करना है 799 में यह बैच है लेकिन आपको यह पे नहीं करना है आपको पे करना है 399 कितना सिर्फ 399 ही आपको पे करना है और इतने में ही आपको यह बैच जॉइन करना यह वह नमबर है जिस पर फोन करके आप अपने सारी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं अगर आपको किसी बैच लॉंच किया गया है यहां आपको live classes और recorded कुछ classes दी जाती है याद रखना पीडिया best content doubt session दिया जाता है जो भी classes है एकदम basic से होंगी 399 में आप इसे भी join कर सकते हैं यह वो number है जिस पर phone करके आप अपनी सारी समझ्चा को समधान पा सकते हैं एक चीज और आप सभी को याद रखनी है वो यह कि आपकी जो यह जो पहली बात तो यह offer जो है यह सीमित है और classes जो है वो एकदम basic से होंगी आपके app का link इस पर click करके या वीडियो के description में जाकर play store पर जाकर सर्च करेंगे तो वहां भी आपको यह app मिल जाएगा इसे download कर लो यहा मिलेगी आपको ebook important notes और भी बहुत सी सुभजा है आपकी class की PDF आपको यहा मिले जाएगी तो इसे जो है आप जरूर download कर लीजिए आप आपको यहां कोई नई information अगर provide करानी हो तो दी जाती है आपकी class जब प्रारम होती है उससे पहले class को share किया जाता है और भी बहुत सी ऐसे जैसे इनको information हो गई आपके exam से related आपके class से आपके अपने परिवार ssc maker से related या कोई नया initiative या कोई नया thought अगर आपके साथ share करना है तो यहीं किया जाता है तो इसको भी जो है आप जरूर जोइन कर लीजे इसका link भी description में दिया गया यह है आपके अपने परिवार ssc maker के youtube channel का link तो इसे आपको share करना है अधिक से अधिक जिससे की अधिक से बच्चे class के साथ जोड़ें और उन्हें भी इसका लाव हो अगर आप चैनल पर पहली बारा हैं तो चैनल को subscribe कर लिजे साथ में बैल आइकन का बड़न आपको दबाना है और जिससे की class का notification मिले और इस class को जो है आप सभी को share करना है अपने दोस्त भाई बंदू सभी के साथ जिससे की उन्हें भी जो है इसका लाव प्राप्त हो एक चीज के लिए इतना ही next class में मिलते हैं तब तक के लिए जय हिंद जय वारत